वैश्विक महामारी घुशित कोरोना वाइरस से जहां पूरी दुनिया त्राहिमाम कर रही है, वही मुकामा के लिए राहत भरी ख़बर सामने आ रही है. तक करीबन 3 लाख की आबादी वाले मुकामा प्रखंड में इस कोरोना वाइरस की दस्तक नहीं पड़ी है. अर्थार्ट मुकामा प्रखंड फिलहाल कोरोना वाइरस से पूरी तरह महफूज है. वैसे इस वाइरस से जंग लड़ने के लिए लोकल स्वास्थ्य महकमा पूरी तरह कमर कस चुका है. मुकामा रेफरल अस्पताल में कोरोना वाइरस की आशंका को लेकर स्वास्थ्य विभाग हायलेट मोड में है कोरोना संक्रमित मरीज को ततकाल पटना भेजने की मुकमल व्यवस्था की गई है वैसे प्रारंभिक लक्षन मिलने के बाद ही यह कदम उठाया जाएगा फिलहाल मुकामा कोरोना वाइरस से अभी तक महफूज है मुकामा वासियों के लिए यह ख़बर काफी सब्सक्राइब के लिए स्वास्थ विभाग कितना ततपड है हम लोग सब धंग से लेड़ी है एम्बुलेंस भी दोनों जबर रखा विया है मराची मुकामा में घुस्वरी में भी है और अभी तक सब लोगों के मेहनत से सहयोग से एक भी केस हैसा ने मिला है जिसको की पटना देफर किया जाए इस जाँच के लिए संदिक्द मरीज बाहर से आए भी है हर लोग स्रयोग करें हैं और हम समझते हैं कि इस पर विजय पाई है